हेलो बच्चों, welcome back. सो बच्चों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं microbes friend and foe. So microbes जो होते हैं क्या होते हैं? हमारे फ्रेंड होते हैं या हमारे दुश्मन होते हैं? लेकिन फ्रेंड और दुश्मनी दोनों समझने से पहले समझना ये जरूरी है कि microbes होते क्या है। What are microbes? So microbes are some unicellular organism. क्या होते हैं microbes बेटा? Unicellular, that means one cell, और we can say microscopic organism. ये क्या है? माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म होते हैं, है ना। और कभी कभार, कभी कभार ऐसे microbes भी होते हैं बेटा जो हमारे मल्टी सेल्यूलर भी हो सकते हैं। They can also be multicellular, but usually they are unicellular organism. ठीक है, multicellular organisms are few. So microbes क्या है बेटा? कुछ हमारे यूनिसेल्यूलर और मल्टीसेल्यूलर ऑर्गेनिजम्स है which are very very small in size. Microscopic organism का मतलब है बहुत ज्यादा छोटे हैं देखने में। इनफैक्ट नेकेड आई से हमें दिखते ही नहीं है। Those organisms are called microbe. तो बेटा अभी जो मैंने दो मिनट में आपके सामने what are microbes explain किया ना, हो सकता है इसी टाइम में मेरे माउथ के थ्रू हजारों हजारों microbes मेरे बॉडी में एंटर कर चुके होंगे। तो microbes यूनिसेल्यूलर है, मल्टीसेल्यूलर है, जो भी है, बहुत टाइनी है, बहुत छोटे हैं, जो हमें अपनी आँखों से दिखते भी नहीं है। तो यहाँ पे एक एक्टिविटी दी थी हमारी किताब में, एक्चुअली दो एक्टिविटी दी है। थोड़ी सी सॉइल हमको लेने के लिए कहा गया है और थोड़ा सा पानी from a pond, from a river, कहीं से भी। और उसके बाद क्या कहा गया है कि उस थोड़े से सॉइल को ना आप एक बार इस डिवाइस के अंदर रख के देखो आपको क्या दिखता है। और ये जो डिवाइस है बेटा, this device is known as microscope. इनको हम माइक्रोस्कोप कहते हैं। और इस डिवाइस से क्या होता है बेटा, हमें बहुत ही ज्यादा मैग्नीफाइड इमेज दिखता है। अगर कोई चीज इतनी छोटी है तो माइक्रोस्कोप के अंदर यही चीज हमें इतनी बड़ी दिखेगी। तो माइक्रोस्कोप में हमें क्या मिलता है बेटा, मैग्निफिकेशन मिलता है, हमें एनलर्ज व्यू मिलता है किसी भी चीज की, जो चीज हम अपने आँखों से देख ही नहीं सकते। तो एक्टिविटी में कहा गया कि एक मुट्ठी आप सॉइल लो और उसको पानी में मिक्स करके माइक्रोस्कोप के अंदर एक बार देख के तो देखो क्या दिखता है। और हमें दिखा क्या बेटा, सबसे पहले तो हमें इस टाइप के बहुत सारे डार्क धब्बों वाले स्ट्रक्चर दिखे, समझ में हमको नहीं आया, हम और ज्यादा करीब गए, हम और ज्यादा पास गए और हमें क्या दिखा बेटा, हमें दिखा इस टाइप के अजीब अजीब ऑर्गेनिजम्स जिनको हम कहते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म। इनको क्या कहते हैं बेटा, इनको हम कहते हैं microbes, इनको हम कहते हैं माइक्रो ऑर्गेनिज्म। सो कहने का मतलब ये है कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म इतने छोटे होते हैं कि हो सकता है उस मुट्ठी में, उस मुट्ठी ऑफ सॉइल में हमें दिखा नहीं था, लेकिन उसी मुट्ठी में जब हमने माइक्रोस्कोप के अंदर ऑब्जर्व किया तो हमें हो सकता है millions of millions of microbial cell दिखे। तो सोचो कितने छोटे होते हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन ये आता है कि ठीक है, छोटे हैं, यूनिसेल्युलर है, मल्टीसेल्युलर है, जैसे भी है, रहते कहाँ है, कहाँ से आते हैं ये microbes, where they live? So the answer lies is they are omnipresent. कहाँ प्रेजेंट है बेटा ये? ये हर जगह प्रेजेंट है। They are omnipresent, that means everywhere. दुनिया में कोई भी ऐसी जगह नहीं है जहाँ पे माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं मिलेगा। हमारे स्किन में, हमारे हो सकता है हेयर पे तो भर भर के है, बॉडी में तो भर भर के है, तो हर कहीं है बेटा, हवा में, सॉइल में, पानी में। इनफैक्ट ऐसे कंडीशन जहाँ पे नॉर्मल लाइफ रह ही नहीं सकती, जैसे कि बेटा सल्फर स्प्रिंग, जहाँ बहुत ज्यादा सल्फर होता है, वॉल्केनो, हॉट स्प्रिंग्स, वॉल्केनो के बाद जो बनते हैं, वैसे जगह जहाँ पे नॉर्मल लिविंग ऑर्गेनिज्म नहीं जिंदा रह सकते हैं, माइक्रोब जिंदा रह सकते हैं। तो इसीलिए क्या कहा जाता है, they are omni everywhere present. ठीक है, तो दे आर ओमनी प्रेजेंट और they are present in everywhere. ठीक है, हर जगह प्रेजेंट है, हर जगह। लेकिन बात अब ये आती है कि क्या सारे माइक्रोब्स सेम होते हैं? अब microbes बोलते ही हमारे दिमाग में क्या आता है, बैक्टीरिया, है ना। मम्मी बचपन से बोलते हैं कि हाथ धो लिया कर, बैक्टीरिया हो जाएगा, बैक्टीरिया से बीमारी हो जाएगी, खाना खाने से पहले प्रॉपर सैनिटाइज करो, बैक्टीरिया हो जाएगा, या बैक्टीरिया से बीमारी हो जाएगी आपको। लाइजॉल का एक्सपेरिमेंट, सॉरी, हमारे वो आते हैं, एड्स आते हैं, है ना, डेटॉल के एड्स आते हैं, हाथ धोने चाहिए, 99% जर्म्स किल हो जाते हैं। तो क्या सारे microbes बेटा बैक्टीरियाज होते हैं? Do all micro organism are bacteria? The answer is no. सारे के सारे हमारे microbes बैक्टीरिया नहीं होते हैं। All microbes are not bacteria.
याद रखिए। तो ये हमारा एक मिसकॉन्सेप्शन होगा अगर हम ये मान ले कि सारे के सारे microbes बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है। microbes के अलग-अलग कैटेगरी होते हैं। microbes के भी बेटा अलग-अलग नखरे हैं, अलग-अलग रंग है। जैसे कि कैटेगरीज की अगर हम बात करें, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनको हम कहते हैं बैक्टीरिया, कुछ माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनको हम कहते हैं फंजाई, कुछ होते हैं जिनको हम कहते हैं एल्गी, और कुछ ऐसे भी माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं which are known as protozoans. और कभी-कभी इसके जगह प्रोटिस्टा वर्ड भी यूज किया जाता है, तो इसमें कंफ्यूज मत होना, ठीक है। तो देखिए कितने अलग-अलग टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं। हमें लगता है माइक्रोब सारे बैक्टीरिया, नहीं, सारे microbes बैक्टीरिया नहीं है। microbes कैन बी बैक्टीरिया, छोटा सा एक ग्रुप है बस उस माइक्रोब में। फंजाई जो बिल्कुल ही अलग है बैक्टीरिया से, एल्गी वो तो एकदम उन-, अल-, ही अलग है बेटा, ये प्लांट से ज्यादा मिलते हैं इनका रहना सहना, और प्रोटोजोआन्स, सब अलग-अलग ग्रुप है। यहाँ पे मैंने पिक्चर्स भी ऐड कर दिया है ताकि हमको समझ में आए। तो बेटा यहाँ आप देखोगे, ये आप देखो, this is an algae, this is an example of algae, this is also an example of algae. ये दोनों क्या है बेटा, एल्गी है। अब एल्गी आप सोचोगे क्या है, तो एल्गी आप मानो ये हमारे प्लांट से इनका मिलना जुलना है, फोटोसिंथेसिस करते हैं बेटा, खुद से अपना खाना बनाते हैं सनलाइट को यूज करके, लेकिन ये microbes है। क्यों? क्योंकि यूनिसेल्यूलर है, प्लस आंखों से दिख नहीं रहे, तो इनको भी माइक्रोब के कैटेगरी में प्लेस किया गया है। ये आप देख सकते हो, this is amoeba, let me write the name, this is an algae which is known as Chlamydomonas, और ये एक एल्गी है जिसका नाम है Spirogyra. Similarly this is known as amoeba and this is paramecium. और ये जो दोनों के दोनों है बेटा, दोनों के दोनों क्या है, all of them are protozoans, ये दोनों के दोनों प्रोटोजोआन्स है। नेक्स्ट अगर आप देखोगे यहाँ पे आपको ये दिख रहा है, दिस इज ब्रेड मोल्ड। बेटा एक ब्रेड को एक बार के लिए, एक ब्रेड को एक बार के लिए तीन चार दिन के लिए घर से बाहर रख दो धूप में, ठीक है, थोड़े से मॉइस्ट, थोड़ा सा पानी उसमें छिड़कते रहना, धूप में उसे रख दो। अभी ठंड का टाइम है, तीन दिन में हो सकता है ना हो, वन वीक रख दो, आप देखोगे उस ब्रेड में छोटे छोटे पाउडर बन जाएंगे।
ठीक है, वो जो पाउडर है actually it was a fungus, वो एक फंगस है, उसके बेटा छोटे-छोटे वो स्पोर्स बन गए हैं और वो जो फंगस है उसे हम कहते हैं ब्रेड मोल्ड। देखने में कुछ इस तरीके का होता है। इसको भी हम, हम microbes के अंदर ही कैटेगराइज करते हैं। सिमिलरली दिस इज पेनिसिलियम, ये जो आपको दिख रहा है दिस इज पेनिसिलियम, ये भी एक फंगस है बेटा और इसके वजह से आज दुनिया में एंटीबायोटिक बन पाया। आज जो हमें फीवर होते ही हम एंटीबायोटिक ले लेते हैं, कुछ भी बीमारी होता है हम एंटीबायोटिक ले लेते हैं। एक्चुअली इसी फंगस में दुनिया का सबसे पहला एंटीबायोटिक डिस्कवर किया गया था, एक इंसान ने किया था, उनका नाम है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। नेक्स्ट बेटा बात करें, ये भी एक फंजाई है and it is known as Aspergillus, बहुत इंपॉर्टेंट है। इससे अगर बेटा एंटीबायोटिक बना which is known as penicillin, दुनिया का पहला एंटीबायोटिक, तो इससे क्या होता है, इससे साइट्रिक एसिड की प्रोडक्शन होती है। इससे बेटा हम जो अपने घरों में विनेगर यूज करते हैं, एसिटिक एसिड की भी प्रोडक्शन की जाती है। तो ये सारे के सारे बेटा क्या है, microbes है। लेकिन, लेकिन बेटा क्या सारे हमारे लिए खराब है? नहीं। सारे कैसे खराब है? पेनिसिलियम अगर बेटा खराब होता तो एंटीबायोटिक नहीं मिलता हमें, तो क्या होता हमारा, हमारा तो सत्यानाश हो जाता है ना। तो इसीलिए हमेशा एक क्वेश्चन रहता है कि microbes जो है जिसमें ये सारे के सारे ग्रुप है और ये सारे के सारे ग्रुप बेटा एक दूसरे से बहुत अलग है, बहुत अलग है, इतनी अलग है कि इनकी सेल के स्ट्रक्चर से लेकर इनके रहन सहन, खान पान सब कुछ अलग है। So this belongs to a very very different group, but yet सबको खींच खाच के माइक्रोब के कैटेगरी में लाया गया। क्यों? क्योंकि बहुत छोटे होते हैं, बहुत ही ज्यादा छोटे होते हैं, माइक्रोस्कोपिक होते हैं मोस्ट ऑफ द टाइम। और, और अगर हम बात करें तो इनकी स्ट्रक्चर भी जो होती है थोड़ी सी दूसरे ग्रुप से अलग होती है। सो आप देख सकते हो कितने हमारे अलग-अलग कैटेगरीज है ऑफ द microbes. अब बात करते हैं वायरसेस की। I know पीछे का बैकग्राउंड देख के बहुत सारे बच्चों को लग रहा होगा फिर से कोविड, फिर से कोविड। नहीं नहीं बेटा, ये जो वायरसेस होते हैं, चाहे वो कोविड का वायरस हो, चाहे वो एच आई वी एड्स का वायरस हो, चाहे वो हेपेटाइटिस का वायरस हो, क्या ये microbes होते हैं? तो my question is, are this viruses microbes? क्या वायरसेस microbes की कैटेगरी में आते हैं? तो the answer is partly yes, partly no. ठीक है, आपने हॉन्टेड मूवीज देखी है कभी, भूतों वाला मूवी? तो भूत जो होता है बेटा, क्या भूत इंसान होता है? नहीं, भूत इंसान नहीं होता है ना। भूत क्या होता है? एक शैडो होता है। सबसे पहले तो हीरो को डराएगा, हीरोइन को पोजेस्ट करेगी, है ना। तो वैसे ही वायरस होते हैं। वायरस बेटा प्रॉपर सेल होते ही नहीं है। Viruses are not cell, they are not proper cell, याद रखिए।
नो सेल। और इसी के बीच में, इसी के वजह से क्या है, सेल नहीं होने के वजह से बेटा वायरसेस को हम लिविंग कंसिडर नहीं करते हैं। वायरसेस को हम क्या कंसिडर करते हैं बेटा, पार्टली लिविंग और partly non living. That means ये पार्टली लिविंग या हम कह सकते हैं पार्टली नॉन लिविंग है। ये लिविंग और नॉन लिविंग के बीच में बेटा घूमते रहते हैं, प्रॉपर इसकी कोई कैटेगरी है ही नहीं। क्यों? क्योंकि वायरस सेल ही नहीं है। अगर बेटा वायरस सेल नहीं है तो वायरस क्या है? अगर सेल नहीं है तो नेक्स्ट पॉइंट आता है कि वायरस है क्या? सो वायरस प्रोटीन और न्यूक्लिक एसिड है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये स्ट्रक्चर है। तो उसकी बेटा बाहर की जो ये बनावट है, बाहर की जो ये स्ट्रक्चर है बेटा, this structure is known as protein. This structure is made up of protein. ठीक है, ये प्रोटीन से बना हुआ है। और इसके अंदर क्या होता है, इसके अंदर एक छोटी सी नेकेड सी लंबी सी थ्रेड लाइक रस्सी टाइप का स्ट्रक्चर होता है जो बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होता है, because this is known as nucleic acid और कॉमनली नोन एज डीएनए। अब डीएनए क्या होता है बेटा? डीएनए एक्चुअली नेचर में एक टाइप की नेगेटिवली चार्ज हमारी एसिडिक कंपाउंड होती है जिसको हम न्यूक्लिक एसिड कहते हैं। बेटा जैसे प्रोटीन होता है, फैट होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, वैसे ही न्यूक्लिक एसिड होते हैं नेचर में। और ये जो न्यूक्लिक एसिड है बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसकी इंपॉर्टेंस इतनी ज्यादा है कि इसको अपने आप में एक नाम मिला हुआ है, that is known as genetic material. अब जेनेटिक मटेरियल का क्या मतलब होता है बेटा? जेनेटिक मटेरियल देखो, उसको समझने के लिए आपको बस एक सिंपल सी चीज समझने की जरूरत है। आप जो हो, आप अपने पेरेंट्स की तरह दिखने में सिमिलर हो, राइट? लोग कहते होंगे कि आप अपने मम्मी की तरह हो, आप अपने पापा की तरह हो, कहते होंगे। तो ये जो सिमिलरिटी है आपके पापा और आपके मम्मी और आपके बीच में, ये क्यों है बेटा? क्योंकि कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन आपके पापा मम्मी से आप तक आया है। तो ये जो इंफॉर्मेशन आता है बेटा, वो कौन लाता है? डीएनए लाती है। इसीलिए डीएनए को कहा जाता है जेनेटिक मटेरियल। कैसे आता है, क्यों आता है, हम हायर क्लासेस में देखेंगे, ठीक है। बट फिलहाल के लिए ये समझिए कि डीएनए जो है एक जेनेटिक मटेरियल है, है ना, इंफॉर्मेशन को पास करता है। और डीएनए क्या है बेटा? डीएनए एक न्यूक्लिक एसिड है जो नेचर में पाई जाती है। वायरसेस पे वापस आते हैं। अब मैंने कहा था कि वायरसेस में क्या होता है, कोई सेल होता नहीं है, सेल नहीं होता, लेकिन होता क्या है बेटा, प्रोटीन होती है जो उसकी पूरी कवरिंग करती है, और न्यूक्लिक एसिड होता है जो डीएनए या आरएनए भी हो सकती है। आरएनए भी बेटा एक टाइप की न्यूक्लिक एसिड ही होती है। फुल फॉर्म की बात करें तो DNA refers to deoxyribonucleic acid. इसका फुल फॉर्म है डीऑक्सीराइबोन्यूक्लिक एसिड। सिमिलरली आरएनए की बात करें तो आरएनए फुल फॉर्म होता है राइबोन्यूक्लिक एसिड, ठीक है, राइबोन्यूक्लिक एसिड। और वायरसेस में यही होता है, एक प्रोटीन होता है और या तो डीएनए होगा या तो आरएनए होगा। दैट मींस आप देख सकते हो कि सेल वाली कोई बात हमारे वायरसेस में नहीं होती है, सेल वाली कोई चीज हमारे वायरसेस में नहीं होती है। तो क्या बेटा कभी आपने सोचा है वायरस काम कैसे करता होगा, हाउ वायरसेस माइट वर्क? तो वायरस के काम करने की एक बहुत ही स्पेशल तरीका है बेटा, बहुत ही स्पेशल वे है। मान लीजिए ये है एक सेल और इस सेल में इंफेक्शन किया एक वायरस ने, दिस इज अ वायरस, ठीक है। और वायरस के अंदर क्या था बेटा, उसकी डीएनए थी, और सेल के अंदर भी उसकी अपनी डीएनए होती है, है ना। और हमारी डीएनए बेटा अच्छी तरह से प्रिजर्व्ड होते हैं, हम अपने सेल के अंदर डीएनए को अच्छी तरह से छुपा के रखते हैं in a structure called nucleus. अब देखो वायरस काम कैसे करता है बेटा। वायरस जो है ये बेटा हमारा डीएनए है, let me write this is हमारा डीएनए, ठीक है, हमारा डीएनए, और we can say host DNA, host DNA भी हम इसको कंसीडर कर सकते हैं, sorry, so let us consider it's host DNA. और ये क्या है बेटा, ये वायरसेस का डीएनए है। अब सबसे पहले क्या करेगा वायरस, आके इस सेल में चिपक जाएगा और उसके बाद क्या करेगा बेटा, वो अपनी डीएनए को यहाँ सेल के अंदर भेज देगा, ठीक है, वो अपने डीएनए को यहाँ सेल के अंदर भेज देगा। Let me draw our DNA in yellow colour, ठीक है, ताकि हम थोड़ा विजिबल हो जाए इजीली। तो ये है हमारी डीएनए और ये है वायरस की डीएनए। अब देखो उसने क्या किया, आकर वो चिपक गया और उसने अपने डीएनए को यहाँ भेज दिया सेल के अंदर। और उसके बाद क्या होगा बेटा, उसके बाद this is our cell, this is our nucleus, और न्यूक्लियस के अंदर था हमारा डीएनए। अब धीरे धीरे वायरस का जो डीएनए है वो हमारे न्यूक्लियस के अंदर भी आ जाएगा और उसके बाद क्या होगा, उसके बाद दोबारा ये क्या करेगा, हमारा जो डीएनए था, ठीक है, हमारे डीएनए के साथ जाकर ये चिपक जाएगा। आप देख सकते हो हमारे डीएनए के साथ जाकर वायरस का डीएनए चिपक गया है।
और इसके बाद क्या होगा बेटा, हमारा जो सेल है, ये जो सेल था वो पागल हो जाएगा। जैसे होता है ना फिल्मों में, भूत पोजेस कर लेती है, भूत इंसान के बॉडी में आ जाती है और इंसान पागल हो जाता है, अजीब अजीब हरकतें करने लगता है। तो ये सेल जो है, ये सेल क्या हो जाएगा, बेचारा पोजेस्ड हो जाएगा। और पोजेस्ड होने के वजह से क्या होगा, ये सेल बीमार पड़ जाएगा, ये जो सेल है इसमें इलनेस आ जाएगी। और इसी इलनेस के चलते क्या होगा, ये जो सेल है पागलों की तरह बहुत सारा वायरस बना देगा, क्योंकि ये सेल पॉजेस्ड हो चुका है, जो भी वायरस उसको बोलेगा वो वही सुनेगा। तो ये सेल क्या करेगा बेटा, ये अपनी काम ना करके बहुत सारे वायरसेस बनाएँगे और धीरे धीरे बीमार पड़ जाएगा। तो इस तरीके से वायरस अपना काम करते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, आके चिपक जाते हैं, फिर अपना डीएनए आरएनए जो भी है सेल के अंदर भेज देते हैं। फिर क्या होता है बेटा, धीरे धीरे ये जो उसकी डीएनए है वो हमारे न्यूक्लियस की तरफ, हमारे डीएनए की तरफ आगे बढ़ती है, हमारे डीएनए के साथ जाकर चिपक जाती है। और एक बार वो हमारे डीएनए के साथ जाकर चिपक गई तो उसने अब सेल को छोड़ना नहीं है, वो सेल को इंस्ट्रक्शन देती रहती है कि अब तुझे सिर्फ और सिर्फ वायरसेस बनानी है, अब तुझे सिर्फ और सिर्फ मेरी बात सुननी है। और सेल पागल हो जाता है, सेल इतना वायरस बनाता है, इतना वायरस बनाता है कि बीमार पड़ जाता है। और इसी तरीके से वायरस की वजह से हमें बीमारियाँ भी होती है। तो यहाँ पे बेटा आपको क्या समझ में आता है, हमको समझ में ये आता है कि वायरस का काम करने का तरीका ही अलग है। कोई भी दूसरा microbe, bacteria, protozoa, algae, fungi, कोई भी दूसरा माइक्रोब इस तरीके से नहीं काम करता, ठीक है। It is only the virus जो इस तरीके का काम कर सकते हैं। तो इसीलिए वायरस जो है बेटा वो सेल तो नहीं है, they are not cell, but हमेशा एक हॉट टॉपिक ऑफ डिबेट रहे हैं कि दे आर लिविंग और नॉन लिविंग। बहुत ही यूनिक स्टाइल है उनका। तो बेटा microbes के बारे में we had a idea right now कि क्या होते हैं, कुछ बहुत ही छोटे छोटे टाइनी टाइनी हमारे इंडिविजुअल्स होते हैं, ऑर्गेनिजम्स होते हैं। लेकिन अब हम बात करेंगे कि microbes जो होते हैं फ्रेंड होते हैं या दुश्मन होते हैं। तो सबसे पहले देखो बेटा, माइक्रोब फ्रेंड भी होते हैं, माइक्रोब दुश्मन भी होते हैं। बैक्टीरिया की वजह से दही भी बनती है और बैक्टीरिया की वजह से टाइफॉइड भी होता है, कॉलेरा भी होता है। So yes, microbes are friend as well as foe also. वो हमारे फ्रेंड भी है, दुश्मन भी है। बात करेंगे सबसे पहले अच्छाई की, एडवांटेजेस की, है ना। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Friendly microbes की, और a very good example is the curd formation, दही का बनना। सो बेटा ये एक स्पेशल टाइप के माइक्रोब से बनता है which are known as lactobacillus. इस बैक्टीरिया का नाम है लैक्टोबैसिलस। ये क्या है? बेसिकली एक बैक्टीरिया है।
ठीक है, बैक्टीरिया है और इस बैक्टीरिया के चलते क्या होता है बेटा, कर्ड की फॉर्मेशन होता है। एक्चुअली होता क्या है, दूध होता है, मिल्क होती है, मिल्क में बेटा एक शुगर होता है which is known as lactose, ठीक है, which is known as lactose. और ये जो लैक्टोबैसिलस है क्या करता है, इस लैक्टोज को लैक्टिक एसिड में कन्वर्ट कर देता है, ठीक है, जो कि एक एसिड है। इतनी इन डिटेल आपको जरूरत नहीं है, बस सिंपल समझने के लिए मैं आपको ये कह रही हूँ कि होता कैसे है। दूध है बेटा, दूध में शुगर होता है लैक्टोज, और ये जो लैक्टोज है इस लैक्टोज को तोड़ देते हैं ये बैक्टीरिया, लैक्टोज की स्ट्रक्चर को एकदम खत्म कर देते हैं। लैक्टोज का स्ट्रक्चर टूटने के वजह से क्या होता है बेटा, एक एसिड की फॉर्मेशन होती है which is known as lactic acid. और ये लैक्टिक एसिड क्या करती है बेटा, दूध में जो प्रोटीन है उसको जमा देती है। प्रोटीन गेट कोआगुलेट, कोआगुलेट का मतलब जम जाना है। तो आप देखोगे जब भी दही बनती है नीचे की तरफ पानी पानी रहता है, ऊपर की तरफ एकदम एक मक्खन वाला लेयर जम जाता है। वो क्या है बेटा, वो प्रोटीन है जो कोआगुलेट हो जाता है, जो जम जाती है। तो इस तरीके से क्या होता है, इस तरीके से हमारी कर्ड की फॉर्मेशन होती है। तो बैक्टीरिया ने क्या किया, बैक्टीरिया ने बस शुगर को खाया, उसने लैक्टोज को खाया, लैक्टोज की ब्रेकडाउन की, लैक्टोज की ब्रेकडाउन होते ही बेटा जो एसिड बना, उस एसिड ने सारा कारनामा किया। उस एसिड ने क्या किया, प्रोटीन को जमा दिया, कोगुलेट कर दिया, और हमें क्या मिल गया, दही मिल गया। तो this is a good thing, अच्छी बात है। दही में बहुत सारे अच्छे बैक्टीरियाज होते हैं जो हमारे बॉडी के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो ये एक अच्छी चीज। सेकंड अगर हम देखें in bread making, in alcohol formation, microbes का बहुत बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। ये आप देख सकते हो लुइस पास्ट्योर है, इन महान साहब ने बहुत अच्छे अच्छे काम किए। पेस्चराइजेशन करके एक प्रोसेस की डेवलपमेंट की, फर्मेंटेशन करके एक प्रोसेस की भी एक्सप्लेनेशन उन्होंने किया था। अब सबसे पहले हम देखेंगे ब्रेड फॉर्मेशन क्या होता है, फिर थोड़ा सा हम फर्मेंटेशन में देखेंगे। तो बेटा बात करें ब्रेड की फॉर्मेशन की, तो ब्रेड की फॉर्मेशन जो है वो भी एक हमारे microbes के वजह से ही होता है, एक फंजाई के वजह से होता है जिसका नाम है ईस्ट। आपके घरों में मम्मी भी यूज करते होंगे ईस्ट ब्रेड के लिए, केक के लिए। सो ईस्ट जो है क्या है बेटा, इट इज एन फंजाई, एक फंगस है। अब ईस्ट क्या करता है, ईस्ट भी बेटा सबसे पहले आटा, आटा को अगर हम रख दे बहुत टाइम तक, तो वहां पे बेटा जो कार्बोहाइड्रेट होगा, कार्बोहाइड्रेट क्या है, कार्बोहाइड्रेट इज अ न्यूट्रिएंट है ना, तो वहां पे जो कार्बोहाइड्रेट होगा उस कार्बोहाइड्रेट को वो खाएँगे, सबको खाना चाहिए ना, तो बेटा इस ईस्ट को भी खाना चाहिए, तो इस कार्बोहाइड्रेट को वो बेचारे खाएँगे, है ना, खाकर उससे एनर्जी बनाएँगे। हम खाते क्यों है? हमको एनर्जी चाहिए। तो कार्बोहाइड्रेट, फैट्स क्या है ये सब? They are energy giving food. Class 6 में हमने पढ़ा था, they are energy giving foods. So आटे में जो कार्बोहाइड्रेट होगा, let us take an example कि ये हमने आटा लिया है, आटे में जो बेटा कार्बोहाइड्रेट होगा उसको ये ईस्ट खाएँगे, खाने के वजह से क्या होगा, एनर्जी मिलेगा। और उनकी बॉडी में जब बेटा एनर्जी बनेगी उसके साथ साथ दो चीज बनेगी, एक कार्बन डाइऑक्साइड बनेगा, ठीक है, और बेटा क्या बनेगा, दूसरा बनेगा एनर्जी। तो जब वो खा रहे हैं और कार्बन डाइऑक्साइड बन रहा है, इस चक्कर में क्या होता है, जो ब्रेड है, जो आटा है बेटा, वो बहुत फूल जाता है। आप देखोगे कि घरों में अगर आपकी मम्मी ने कभी ईस्ट यूज किया है तो आप बस ईस्ट डाल के रख दो आटे को 2 घंटा, इतनी सी आटा फूल के इतना हो जाएगा। तो ये जो इतनी फूल जाता है बेटा, वो क्यों फूलता है? क्योंकि उसमें कार्बन डाइऑक्साइड गैस भर जाता है, ठीक है। सो यस, कार्बन डाइऑक्साइड बनता है जो क्या करेगा, इट कॉजेस प्लफीनेस। प्लफीनेस के लिए इंपॉर्टेंट है। ब्रेड में भी अगर आप देखोगे बहुत सारे छोटे-छोटे ब्रेड, ब्रेड बेटा बहुत स्पॉन्जी होते हैं, प्लफी होते हैं। क्यों? क्योंकि उसमें कार्बन डाइऑक्साइड भर के उसकी स्ट्रक्चर ही ऐसी बन जाती है। दूसरा चीज क्या बनता है बेटा, दूसरा चीज बनता है अल्कोहल, और अल्कोहल को भी कमर्शियली यूज किया जाता है, है ना। सो या हम ईस्ट को यूज करके कार्बन डाइऑक्साइड के हेल्प से ब्रेड बना सकते हैं, डो बना सकते हैं, ढोकला बना सकते हैं, एंड हम अल्कोहल को यूज कर सकते हैं अपने लेबोरेटरी में, आजकल के सैनिटाइजर्स में यूज होता है, बहुत सारे यूज है अल्कोहल के भी अपने अपने। सो, दोनों ही प्रोडक्ट हमारे यूजफुल है। अब यहाँ पे मैंने बोला था कि लुइस पेस्ट्योर ने एक प्रोसेस की मेंशन की थी, दैट इज फर्मेंटेशन। हम्म, तो ये क्या है फर्मेंटेशन? तो देखो बेटा, हम सांस लेते हैं, मैं भी अभी सांस ले रही हूँ। So we need oxygen to live, हमें जिंदा रहने के लिए ऑक्सीजन चाहिए। ऑक्सीजन जो है, आप हायर क्लासेस में जाके डेफिनेटली पढ़ोगे, ऑक्सीजन जो है बेटा वो हमारे खाने की, हमारे रेस्पिरेशन के से एनर्जी बनाने में बहुत ज्यादा हेल्प करते हैं। So oxygen is very very important for energy production. मतलब आप ये मान लो ऑक्सीजन नहीं होगा तो हमारे बॉडी में इतनी एनर्जी भी नहीं बन पाएगी। लेकिन, लेकिन ये जो यूनिसेल्यूलर ऑर्गेनिज्म है लाइक ईस्ट, इनमें बेटा ये बिना ऑक्सीजन के भी जिंदा रह सकते हैं, इनमें एनर्जी बिना ऑक्सीजन के भी बनते हैं। तो इस प्रोसेस को हम कहते हैं fermentation. So fermentation is the process of breakdown of molecules without organism, oxygen. So energy यहाँ पे भी बनती है, लेकिन क्या है, यहाँ एनर्जी बनने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत नहीं है। तो ये जो ऑर्गेनिज्म है ये बिना ऑक्सीजन के भी रह सकते हैं। हम अपनी बात करें तो हम बेटा बिना ऑक्सीजन के पांच मिनट भी शायद नहीं रह पाएंगे, लेकिन ये ऑक्सीजन, सॉरी, ये ऑर्गेनिज्म रह पाते हैं। और इनमें जो एनर्जी प्रोडक्शन की प्रोसेस है, इनमें जो ये एनर्जी प्रोडक्शन की प्रोसेस है बिना ऑक्सीजन के भी चलता है, and it is known as fermentation, जो किसने प्रपोज किया था? लुइस पास्च्योर। अब अगर हम बात करें नेक्स्ट गुड पॉइंट की, it is the commercial production. अब कमर्शियल प्रोडक्शन में अगेन क्या आ जाएगा बेटा? अल्कोहल प्रोडक्शन। नेक्स्ट आएगा प्रोडक्शन ऑफ विनेगर, जिसको हम क्या सक-, कह सकते हैं, which is also known as acetic acid. Next production of citric acid. तो बहुत सारे ऐसे एसिड्स हैं, बहुत सारे एसिड्स हैं जो microbes के वजह से बनते हैं और जिसकी हमारे डे टू डे लाइफ में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस है, है? अल्कोहल सैनिटाइजर्स में यूज होता है, लेबोरेटरीज में यूज होता है, कुछ कुछ लोग कंजम्पशन के लिए यूज करते हैं। तो there are many economic uses of alcohol. Vinegar हम अपने घरों में यूज करते हैं, अचार में डालते हैं, खाने में डालते हैं, चाइनीज फूड में तो विनेगर होता ही होता है, नूडल्स में तो होता ही होता है, है ना। Apart from that vinegar is very very good for microbial action. ये विनेगर जो होता है, एसिटिक एसिड जिसको हम कहते हैं, अचार में हम क्यों डालते हैं? ताकि गंदे जो बैक्टीरिया है वो ना ग्रो कर पाए और हमारा अचार बहुत लंबे टाइम तक ठीक रहे। साइट्रिक एसिड्स, साइट्रिक एसिड के बेटा टैबलेट्स बनते हैं। तो बहुत सारे इसके इकोनॉमिक यूजेस है, जो ये सारे के सारे प्रोडक्ट्स कहीं ना कहीं बेटा microbes से ही आते हैं। तो ये microbes भी कहीं ना कहीं अच्छे होते हैं। जैसे कि मैं आपको, आपको एग्जांपल दूं, विनेगर और साइट्रिक एसिड जो होते हैं ये किससे बनते हैं? क्लास की शुरुआत में मैंने बोला था एस्परजिलस के बारे में। तो ये बेटा एस्परजिलस से बनता है, जो कि एक फंजाई है। अल्कोहल की बात करें, स्पेशली इथेनॉल जो है ये भी एक फंजाई से ही मिलता है, which is known as yeast. Bread भी एक फंजाई से बनता है, which is known as yeast, है ना। तो बहुत अच्छे इकोनॉमिक यूजेस होते हैं। एंटीबायोटिक की बात करें बेटा, तो सबसे पहला जो एंटीबायोटिक था, फर्स्ट एंटीबायोटिक क्या बताया था मैंने, किससे बना था? पेनिसिलियम से, जो कि एक फंजाई है। This is a fungi.
और ये जो बेटा पेनिसिलियम था, इससे कौन सा बना था? It is penicillin. ये दुनिया का था सबसे पहला एंटीबायोटिक। और भी बहुत सारे एंटीबायोटिक्स हैं जो आज हम अपने डे टू डे लाइफ में यूज करते हैं, like streptocycline, like tetracycline etcetera. और ये हमें किससे मिलते हैं बेटा? ये हमें मिलते हैं फ्रॉम डिफरेंट बैक्टीरिया। कुछ कुछ हमारे बैक्टीरिया से भी हमें एंटीबायोटिक मिलते हैं। तो commercial production of alcohol, vinegar, antibiotic productions, curd की फॉर्मेशन, ब्रेड की फॉर्मेशन, इन सब में जितने भी बैक्टीरिया यूज होते हैं उनको हम अपना फ्रेंडली बैक्टीरिया मानते हैं। क्यों? क्योंकि उनसे हमें लाभ हो रही है। हम भी तो सेल्फिश है ही ना, हमें किसी से लाभ होगा तो ही हम बेटा उसको अच्छा बोलेंगे, नहीं कुछ लाभ हो रहा है तो क्यों हम अच्छा बोले, है ना नहीं? तो they are good और फ्रेंडली बैक्टीरिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हो there is a photo of a man, है ना? सो ही इज अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। ये थे हमारे अलेक्जेंडर फ्लेमिंग। उन्होंने पहला डिस्कवरी किया था ऑफ पेनिसिलिन फ्रॉम पेनिसिलियम। बेटा ये जो डिस्कवरी थी ना, ये बिल्कुल एक्सीडेंटल डिस्कवरी थी, बिल्कुल एक्सीडेंटल डिस्कवरी। एक्चुअली ये महाशय जो थे थोड़े से ना मिसमैनेज थे, मिसमैनेज इन द सेंस कि अच्छा काम करते थे, नो डाउट बहुत अच्छा काम करते थे, लेकिन ये ना अपने लेबोरेटरी को थोड़ा साफ सफाई से नहीं रखते थे। क्या करते थे, काम करते थे, प्लेट को वही रख के चले जाते थे अपने घर। तो इसी तरीके से उन्होंने एक दिन क्या किया, जो वो काम कर रहे थे बैक्टीरिया के ऊपर, ठीक है, वो एक्चुअली काम कर रहे थे एक बैक्टीरिया के ऊपर, और उन्होंने उस प्लेट को वहीं पे रख के वो चले गए और वो भूल गए। दो तीन दिन बाद जब वो वापस आए, वापस आकर उन्होंने क्या देखा कि प्लेट में ग्रीन कलर की चीज जो है ग्रो कर रही है, और जिस भी प्लेट में बेटा ये ग्रीन कलर की चीज है उसमें सारे बैक्टीरिया मर गए, सारे बैक्टीरिया मर गए। तब इससे क्या हुआ बेटा, इनके दिमाग में एक बत्ती जल गई, कुछ तो हुआ, ये जो ग्रीन कलर का जो कुछ ग्रो कर गया उसने कुछ तो किया जिसके वजह से बैक्टीरिया मर गए। और उसके बाद उन्होंने बहुत स्टडी की, बहुत स्टडी की, and then he found that कि एक्चुअली में ये जो ग्रीन कलर का कुछ भी था, तब उनको नहीं पता था, लेकिन उन्होंने बाद में पता लगाया कि ये ग्रीन कलर का जो ऑर्गेनिज्म था ये एक फंजाई है, पेनिसिलियम, और इसने बेटा कुछ केमिकल रिलीज कर दिया था, कुछ एंटीबायोटिक रिलीज कर दिया था, जिसके वजह से यहाँ इस प्लेट में सारे बैक्टीरिया मर गए। और उसी के बाद दुनिया का पहला एंटीबायोटिक बना, that is penicillin. World war के टाइम पे तो पागलों की तरह यूज किया गया पेनिसिलिन को। So this all this microbes, all this microbes are beneficial for us, इसीलिए हम उनको क्या कहते हैं, इसीलिए हम उनको फ्रेंडली microbes कहते हैं।
बेटा वायरसेस के कॉन्टेक्स्ट में अगर हम देखें, क्या वायरसेस फ्रेंडली होते हैं? Most of the time no, viruses are not friendly, to be very frank. अब अगर आप बोलोगे कोविड नाइनटीन फ्रेंडली है, हो सकता है सब लोग अभी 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 आप बोलोगे कि मैम नहीं, कोविड नाइनटीन तो कभी हो ही नहीं सकता, एक तो फ्रेंडली है नहीं, ऊपर से बेटा वेरिएंट के ऊपर वेरिएंट, वेरिएंट के ऊपर वेरिएंट बनते जा रहे हैं। सो या viruses are not friendly, but, but we can use some weak viruses, we can use some latent viruses for our good. हम अपने अच्छाई के लिए कुछ वायरसेस को यूज कर सकते हैं जो वीक हो, ठीक है, और उस प्रोसेस को हम कहते हैं Vaccination. उस प्रोसेस को क्या कहते हैं बेटा? हम Vaccination कहते हैं। तो Vaccination में क्या होता है? It is the introduction of weak virus into the body. क्या है ये? Introduction of weak viruses into the body. अब इससे क्या होगा बेटा? खुद सोचो अब इससे क्या होगा। आपने बचपन से सुना होगा कि दूध पियो इम्यूनिटी अच्छा है, ये खा लो इम्यूनिटी अच्छा होगा, वो खा लो इम्यूनिटी अच्छा होगा। तो बेटा एक्चुअली हमारे बॉडी के अंदर ना किसी भी जर्म से फाइट करने की कैपेसिटी होती है, किसी भी जर्म्स को मारने की कैपेसिटी होती है। तो Vaccination उसी चीज का लाभ उठाता है। हम क्या करते हैं, अपने बॉडी में पहले ही वीक वायरस इंट्रोड्यूस कर देते हैं। Let us assume this is our body, ठीक है, और ये है असली वाला कोविड नाइनटीन virus. This is the strong COVID nineteen virus, strong COVID nineteen मान लेते हैं। और बेटा हमने जो वैक्सीन ली है, हमने जो वैक्सीन ली है वो क्या है बेटा? वो एक वीक वायरस है। This is a weak COVID nineteen virus. अब देखो होगा क्या, हमने पहले ही वीक कोविड नाइनटीन वायरस को अपने बॉडी के अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया है। इससे क्या होगा बेटा? इससे ये होगा कि जब असली वाला वायरस हमारे बॉडी को अटैक करने आएगा, हमारी जो बॉडी है वो एक शील्ड बना देगा। It will form a shield. और ये शील्ड किसका होगा बेटा? ये शील्ड होगा एंटीबॉडीज का। This shield is known as antibody. So weak COVID nineteen virus, let me write here, introduced by Vaccination. ठीक है, हमने क्या किया, Vaccination के थ्रू वीक कोविड नाइनटीन वायरस को इंट्रोड्यूस कर दिया। इसके वजह से क्या हुआ बेटा, जब भी स्ट्रॉन्ग कोविड नाइनटीन वायरस अटैक करेगा, ठीक है, इट विल अटैक, हम बच जाएंगे, हमको बहुत ज्यादा बीमारियां नहीं होगी, इतनी सीवियर सिम्टम्स नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमारी जो बॉडी है, our body immune system will form a shield और will act as a shield, और ये क्या करेगी, हमारे बॉडी को प्रोटेक्ट कर लेगी। तो इसी को हम कहते हैं Vaccination. कोविड नाइनटीन का वायरस हमारे बॉडी को बहुत ज्यादा हार्म नहीं कर पाएगा। तो Vaccination का कॉन्सेप्ट ही ये है कि इससे पहले कोई तुमको मारे, तुम पहले से ही मार खा लो, ठीक है। दैट मीन्स इससे पहले कोई भी वायरस आपके बॉडी में एंटर करे, असली स्ट्रॉन्ग वायरस आपके बॉडी में एंटर करे, आप वीक वायरस को एंटर कर दो कि ताकि आपकी बॉडी पहचान जाए और आपकी बॉडी हथियार तैयार कर ले। और वो जो हथियार है, जो हथियार है बेटा, उस हथियार को हम कहते हैं एंटीबॉडी, और इस पूरी प्रोसेस को हम कहते हैं Vaccination. इसकी भी कहानी शुरू हुई थी सर एडवर्ड जेनर से। एक टाइम पे बेटा दुनिया में स्मॉल पॉक्स बहुत फैला हुआ था, बहुत फैला हुआ था स्मॉल पॉक्स, हर किसी को स्मॉल पॉक्स हो रहा था। And this smallpox is actually a deadly disease. तो उस टाइम पे बेटा बहुत खराब हालत थी। तो वहां पे उन्होंने देखा कि कुछ एशियन कंट्रीज में, चाइना, इंडिया, ऐसे कंट्रीज में लोग क्या कर रहे थे, काउ पॉक्स जिसको था, तो स्मॉल पॉक्स ह्यूमन में था, काउ पॉक्स ऑब्वियसली गाय में है, राइट। सो काउ पॉक्स जिसको भी था, स्पेशली द काउ, तो वो लोग क्या करते थे, जो चमड़ी निकल जाती थी, एक्चुअली पॉक्स में होता क्या है, चमड़ी से निकल जाती है स्किन। तो वो लोग क्या करते थे बेटा, काउ पॉक्स जिसको भी था उनकी चमड़ी जो है वो अपने स्किन में रगड़ने लगे थे ताकि उनको बीमारी ना हो। और इन्होंने ये नोटिस किया कि ये फैक्ट है, जिन्होंने भी काउपॉक्स वायरस को ऐसे ऐसे रब किया था, काउपॉक्स की स्किन को रब किया था, उनको स्मॉल पॉक्स हुआ ही नहीं। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि बेटा काउपॉक्स का वायरस सिर्फ काउ में करेगा, लेकिन है तो वो वायरस, तो ये ह्यूमन में बेटा वीक वायरस बन गया। तो जिसने भी रब किया होगा वो वायरस ह्यूमन के बॉडी के अंदर गया, उसने ह्यूमन के बॉडी के अंदर शील्ड बनाया ताकि जब ओरिजिनल स्मॉल पॉक्स वाला वायरस आए वो इन्फेक्ट ना कर पाए। तो वैक्सीन एक्चुअली ये वर्ड ही वैक्सीन या गाय से शुरू होती है, तो इसी से इस पूरी चीज की डेवलपमेंट हुई जिसको हम कहते हैं Vaccination. किसने डेवलप किया? एडवर्ड जेनर ने डेवलप किया। किस डिजीज के कॉन्टेक्स्ट में किया बेटा? स्मॉल पॉक्स के कॉन्टेक्स्ट में किया। तो अब हम देखेंगे microbes in the environment. बेटा माइक्रोब्स सिर्फ कमर्शियली इंपॉर्टेंट नहीं है, माइक्रोब्स सिर्फ दही बनाने के लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, माइक्रोब्स हमें जिंदा रखने के लिए भी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि मैं अगर आपको बोलूं, कुछ माइक्रोब्स ऐसे होते हैं लाइक एल्गी।
जो बेटा एल्गी होते हैं बहुत बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं because they carry out photosynthesis, है ना। फोटोसिंथेसिस क्या है? फोटोसिंथेसिस एक ऐसा प्रोसेस है जिसके थ्रू वो अपना खाना बनाते हैं, ठीक है, वो अपना खाना बनाते हैं। लेकिन हमारे लिए क्यों अच्छा है बेटा? क्योंकि जब फोटोसिंथेसिस होता है तो बहुत सारा ऑक्सीजन रिलीज होता है एनवायरनमेंट में, ऑक्सीजन बहुत सारा रिलीज होता है हमारे वातावरण में, और जितना ऑक्सीजन रहेगा उतना ही पोल्यूशन कम और हमारा वातावरण शुद्ध रहेगा। सो, microbes की, एल्गी की ये खासियत है बेटा। ये प्लांट्स भी करते हैं, इनफैक्ट एल्गी को आज प्लांट का ही पार्ट माना जाता है, बट अगर हम microbes भी कंसिडर करेंगे तब भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्यों? फोटोसिंथेसिस करेंगे, ऑक्सीजन रिलीज करेंगे, जो भी ऑक्सीजन है वो हमारे एनवायरमेंट को स्वच्छ रखेगा। लेकिन यहाँ पे कहानी खत्म नहीं होती है, बहुत सारे ऐसे microbes भी होते हैं which are essential for soil fertility. बहुत सारे ऐसे microbes भी होते हैं which are essential for decomposition as well. Soil fertility की अगर हम बात करें, what is the soil fertility? Soil fertility का मतलब क्या होता है? It is the capability of a soil to hold a plant, ठीक है। फर्टिलिटी का मतलब क्या होता है बेटा? कि वो कुछ ग्रो कर सकता है, it can lead to something, that is fertility, एक पॉजिटिव पॉइंट है। तो सॉइल के पास भी बेटा एक शक्ति होती है, एक इनर शक्ति होती है सॉइल के पास। सॉइल में बहुत कुछ होता है। अगर हम सॉइल में पूछे क्या होता है बेटा, सॉइल में बहुत कुछ होता है। सॉइल में मिनरल्स होते हैं, सॉइल में वाटर होते हैं, right. So first of all let us take कि सॉइल में क्या क्या होता है, कंपोजिशंस थोड़ा सा हम देख लेते हैं। कंपोजिशन ऑफ सॉइल की बात करें तो सॉइल में बेटा मिनरल्स होते हैं, जो भी मिनरल्स हमारे बॉडी में है, लाइक नाइट्रोजन हो सकता है, फास्फोरस हो सकता है, सल्फर हो सकता है, पोटेशियम हो सकता है, कुछ भी कुछ भी, सो एंड सो कुछ भी हो सकता है, मिनरल्स होते हैं। सॉइल ही वो सोर्स है जिससे पानी मिलता है किसको? प्लांट्स को। और बेटा प्लांट्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों? Because plant photosynthesis करता है। प्लांट्स नहीं होगा तो शायद ऑक्सीजन नहीं होगा, ऑक्सीजन नहीं होगा तो शायद हम नहीं होंगे, है ना। तो हमारी जो पूरी लाइफ है, हम जितना भी छीना उठा के बोल दे कि नहीं हम ही बेस्ट है, ह्यूमन ही बेस्ट है, बेटा प्लांट के बिना हम सारे सारे के सारे बेकार हैं। सो प्लांट को पानी कहाँ से मिलता है बेटा? वाटर मिलता है सॉइल से। तो सॉइल में अपने आप में एक लाइफ को होल्ड करने की कैपेसिटी है। उसके अलावा भी अगर आप देखोगे बेटा सॉइल में क्या है, बहुत सारे माइक्रो ऑर्गेनिज्म का घर है। तभी तो एक्टिविटी वन में कहा था एक हैंडफुल सॉइल ले आओ, उसको माइक्रोस्कोप के अंदर देखो, आपको लाखों लाखों आपको microbes दिखेंगे। So soil is the habitat of millions and millions of micro organism. और सॉइल की जो कैपेसिटी होती है इन सबको होल्ड करने की, दैट इज Soil fertility, उसी को हम Soil fertility कहते हैं। और सॉइल में बेटा ये फर्टिलिटी कैसे आती है? Due to some micro organisms. Cyanobacteria के नाम से भी बहुत फेमस है, they are also commonly known as cyanobacteria. ये क्या करते हैं बेटा, सिर्फ साइनोबैक्टीरिया नहीं, बहुत सारे बैक्टीरियाज होते हैं। साइनोबैक्टीरिया होते हैं बेटा, सल्फर बैक्टीरिया होते हैं, there are sulphur bacteria as well. तो इस टाइप के बहुत सारे अलग-अलग बैक्टीरियाज होते हैं, अलग-अलग माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं। ये क्या करते हैं बेटा, अलग-अलग तरीके से काम करते हैं। जैसे कि सल्फर बैक्टीरिया क्या करता है बेटा, सॉइल में सल्फर के सप्लाई को मेंटेन करता है, it maintains sulphur supply in soil. Cyanobacteria क्या करता है बेटा, एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को सॉइल तक ले आता है, दैट मींस एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को फिक्स करता है। कैसे करता है हम इसी चैप्टर में आगे जाके डेफिनेटली देखेंगे ये वाला, because nitrogen cycle is given in our syllabus. तो ये जो बैक्टीरिया है बेटा, ये सॉइल के फर्टिलिटी को मेंटेन रखती है। सॉइल अगर फर्टाइल नहीं होगा तो बंजर हो जाएगी जमीन, कोई प्लांट, कोई भी चीज कुछ भी नहीं ग्रो हो पाएगा। तो सॉइल को फर्टाइल रखना बहुत जरूरी है और सॉइल के फर्टिलिटी के लिए बेटा इन बैक्टीरियाज का होना बहुत जरूरी है। ये बैक्टीरियाज, ये microbes नहीं होंगे तो सॉइल की फर्टिलिटी भी मेंटेन नहीं रह पाएगा। सिमिलरली, सिमिलरली बेटा सिर्फ फर्टिलिटी के लिए नहीं, डिकम्पोजिशन के लिए भी इंपॉर्टेंट होते हैं हमारे ये माइक्रो ऑर्गेनिज्म। डिकम्पोजिशंस मेनली जो करते हैं they are known as saprobes और saprophytic organism. They are known as saprophytic organism. Common example अगर हम दे फंजाई, फंजाई जो ये ग्रुप है बेटा ये सेप्रोफाइटिक है। कुछ हमारे बैक्टीरिया भी होते हैं जो हमारे सेप्रोफाइटिक है, बट अगेन याद रखिए सारे के सारे बैक्टीरिया, सारे के सारे फंजाई जो है सेप्रोफाइटिक नहीं होते हैं। कुछ सेप्रोफाइटिक है, कुछ सेप्रोफाइटिक नहीं है, राइट। अब यहाँ पे भी एक एक्टिविटी दी है जिसमें ये कहा गया है आप दो पॉट लो, ठीक है, दो पॉट हम ले लेते हैं, pot A and pot B. अब हमें कहा गया है पॉट ए में आप अपना फूड वेस्ट डालो, ठीक है, यहाँ पे क्या है बेटा, फूड वेस्ट।
और पॉट बी में हमें कहा है कि प्लास्टिक वेस्ट डाल दो, प्लास्टिक बॉटल, प्लास्टिक कैन, जो भी हमारे पास है डाल दो। अब बेटा इसको अगर हम दो तीन दिन के बाद देखेंगे, वन वीक के बाद देखेंगे, तो इनमें से कौन से पॉट में हमें डिकम्पोजिशन चीज दिखेगा, इनमें से कौन से पॉट में बेटा हमें सड़े हुए चीज मिलेंगे? The answer will be option A. जो भी खाना था, फूड वेस्ट था, वो सारे के सारे सड़ जाएँगे, सारे के सारे डिकम्पोज हो जाएँगे, जबकि प्लास्टिक वेस्ट नहीं हो पाएगा। तो ये जो एक्टिविटी था वो क्यों दिया गया था? वो इसीलिए दिया गया था क्योंकि हमें समझाने की कोशिश कर रहे थे कि कुछ हमारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो हमारे फूड स्टफ के ऊपर ग्रो करते हैं, जो भी हम फेंक देते हैं उनके ऊपर ग्रो करते हैं, उनके डिकम्पोजिशन करते हैं ताकि वो मिट्टी में मिल जाए। लेकिन हमने क्या किया बेटा, हमने कुछ ऐसे केमिकल्स बनाए लाइक प्लास्टिक, जो क्या है, जो ये लोग डिकम्पोजिशन कर नहीं पाते और एनवायरमेंट को पोल्यूशन अलग करते हैं, है ना। सो डिकम्पोजर्स जो है, सैप्रोफाइट्स जो है, नेचर में बेटा प्रेजेंट होते हैं, क्यों? चीजों को डिकम्पोज करने के लिए, मिट्टी में मिलाने के लिए। But things like plastic, substances like plastic क्या कर रहा है, एनवायरमेंटल पोल्यूशन कर रहा है, ये डिकम्पोजिशन प्रोसेस को हैम्पर कर रहा है। So we should minimum use और we should not use plastic bags. तो डिकम्पोजर्स में मेन दो कैटेगरी क्या हो गया बेटा, फंजाई हो गया और दूसरा हो गया बैक्टीरिया। और ये क्या करते हैं, दे मेनली करते हैं ब्रेकडाउन ऑफ सब्सटेंसेस, ठीक है। डिकम्पोजिशन में क्या होगा, breakdown of complex substances into simpler one. याद रखिए इसी प्रोसेस को हम कहते हैं डिकम्पोजिशन। जैसे कि मान लीजिए चावल है, चावल है, चावल में क्या होता है बेटा, चावल में होता है अ कार्बोहाइड्रेट कॉल्ड स्टार्च। तो अगर हम दो, एक कटोरी चावल फेंक देंगे तो क्या होगा बेटा, यहाँ पे जो स्टार्च है उसमें कुछ हमारे बैक्टीरियाज ग्रो करेंगे और स्टार्च को अल्टीमेटली ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देंगे, और ये ग्लूकोज क्या है, ना के बराबर है, मिट्टी में मिल जाएगा। तो कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्स जो चीजें होती है बेटा, उनको सिंपल सिंपल चीजों में तोड़ तोड़ के, तोड़ तोड़ के उनके डिकम्पोजिशन कर करके ये मिट्टी में मिला देते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये नहीं होते ना तो एनवायरमेंट अपने आप साफ नहीं होता। तो एनवायरमेंट में सब कुछ था, वो क्रीचर्स को बनाते भी थे, क्रीचर्स को खत्म भी करते थे, लेकिन हमने by creating substances like plastic इस चीज को थोड़ा सा मिसबैलेंस कर दिया है, थोड़ा सा हमने इसको गड़बड़ा दिया है। बट ओवरऑल अगर हम देखें, यस, Yes, microbes are beneficial for us. Microbes हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारे लिए बहुत सारा काम करते हैं, लेकिन कुछ ऐसे microbes भी होते हैं जिससे हमें बीमारियां होती है। कुछ ऐसे microbes भी होते हैं which are not at all good, so they are known as pathogens. तो पैथोजेंस क्या है? पैथोजेंस हमारे ऐसे microbes होते हैं जिससे हमें तरह तरह की बीमारियां होती है। तो याद रखिए, those are called pathogens. Pathogens की अगर हम बात करें तो ये क्या है? They are mainly parasitic. ये मेनली क्या होते हैं बेटा? पैरासाइटिक होते हैं। पैरासाइटिक का मतलब है कि बहुत सारे ऐसे पैथोजन होते हैं बहुत टाइम तक हमारे बॉडी में ग्रो करते हैं, न्यूट्रिशन तक करते रहते हैं। कभी कभार इनकी क्वांटिटी इतनी बढ़ जाती है कि हम बीमार पड़ जाते हैं। ऐसे कंडीशन में हमको क्या, हम उनको क्या कहेंगे बेटा? हम उनको कहेंगे पैथोजेंस, जिससे हमें बीमारियां होगी, जिससे हमें Diseases होगी। Now what is disease? Disease का मतलब क्या है? अब आप बोलते होंगे मैं बीमार हूं, बहाना तो मारते होंगे टीचर, स्कूल वाले टीचर्स को तो बहुत मारते होंगे कि मैं बीमार हूं, मैं बीमार हूं, है ना, मैं आज क्लास नहीं करना, बीमार हूं मैं। What is disease? बीमारी होना क्या होता है? सो, बेटा Diseases क्या है? It is a state of being not well. आप ठीक नहीं हो। It is a state of being not well और इल, इसी को हम बीमारी कहते हैं, ठीक है। It is the state of not being well और इल, और we can say not proper functioning of some, not proper functioning of some parts, right? तो डिजीज क्या हो गया बेटा? एक ऐसी कंडीशन है, एक ऐसा स्टेट है जिसमें हम अच्छा फील नहीं करते हैं, हम अजीब सा फील करते हैं, हेडेक हो रही है या पेट दर्द हो रहा है, although those are symptoms, but क्या है, ये एक ऐसा स्टेट है जिसमें हम अच्छा नहीं फील कर रहे, we are not feeling well, we are not in a well condition. Plus क्या है बेटा, कभी कभार कुछ ऐसे भी कंडीशंस होते हैं जहां पे हमारे बॉडी प्रॉपर फंक्शन करती नहीं है, जहां पे हमारे कुछ बॉडी के पार्ट्स प्रॉपर फंक्शन नहीं करते। So disease is the state of being unwell, ill, और it is not और improper functioning of some body parts. और ये जो Diseases है बेटा, वो हमारे तरह तरह के अलग अलग टाइप के माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से भी होता है और कभी कभार माइक्रो ऑर्गेनिज्म की वजह से नहीं भी होता है। So diseases can be of two type. याद रखिए डिजीज हमारे दो टाइप के होते हैं, One is due to micro organism, जैसे कि सर्दी हो जाना, ड्यू टू माइक्रो ऑर्गेनिज्म, सर्दी का होना, मलेरिया होना, कोलेरा होना, टाइफॉइड होना, है ना, कोविड होना, सब कुछ क्या होता है बेटा, microbes, वायरसेस, इनके वजह से होता है। तो इस टाइप के डिजीज क्या होते हैं बेटा, फैलते हैं बहुत जल्दी जल्दी एक इंसान से दूसरे इंसान तक। It is known as communicable disease. Communicable disease का मतलब है कि ये बहुत फटाफट से एक इंसान से दूसरे इंसान तक फैलता है। कुछ Diseases होते हैं बेटा वो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से नहीं होता है, वो क्यों होता है? Due to our internal factors, due to our internal factors. ऐसे बीमारियों को हम क्या कहते हैं बेटा, ऐसे बीमारियों को हम कहते हैं non communicable diseases. They are known as non communicable diseases. क्यों? क्योंकि बेटा वो स्प्रेड नहीं होते। एग्जाम्पल में मान लो डायबिटीज, किसी को डायबिटीज क्यों होगा? जब वो बहुत ज्यादा चीनी खाएगा, इतना मीठा खाता है कि इंसुलिन की प्रोडक्शन ही गड़बड़ा जाएगा, है ना। तो इंसुलिन की प्रोडक्शन उसकी क्यों गड़बड़ हुई? क्योंकि वो ज्यादा चीनी लेता था अपने डाइट में, ओवरवेट था, और वो बीमारी बेटा किसी और को नहीं लगेगा उससे। तो इस टाइप के Diseases जो है, जो हमारे बॉडी के अंदर के फंक्शन के वजह से होता है, they are known as non communicable diseases. और microbes के वजह से जो होता है, they are known as communicable diseases. And just remember, communicable disease क्या होता है? Transfer from one person to another. So they get transfer from one person to another. अब इसमें भी एक ट्विस्ट है। ट्विस्ट ये है कि ये एक बंदे से दूसरे बंदे तक जाता कैसे है, how they get transfer from one person to another person. तो बेटा हमको अगर दिल्ली से कहीं और जाना है, हमको अगर मान लो दिल्ली से मुझे तुम्हारे घर जाना है, तुम्हारा घर मान लो शिमला में है, ठीक है, तो मैं कैसे जाऊंगी? Obviously I will use some car और some train sort of thing, मैं कुछ ना कुछ ट्रांसपोर्ट मीडियम लूंगी, मैं गाड़ी से जाऊंगी, या तो हो सकता है मैं अपने पैरों का यूज कर लूं, वैसा करूंगी नहीं, बहुत दूर है हिमाचल, तो या फिर भी मैं क्या करूंगी बेटा, कुछ मोड ऑफ ट्रांसमिशन मैं यूज करूंगी। तो वैसे ही ये जो microbes होते हैं ये बेटा कुछ दूसरे एनिमल्स के, दूसरे ऑर्गेनिजम्स के या दूसरे किसी चीजों के हेल्प लेते हैं to transfer from one place to another, to transfer from one human to another, to transfer from one organism to another. तो उनको हम कहते हैं Vectors. तो ये Vectors क्या है बेटा? ये Vectors है मोहरे, जिसको यूज करके microbes क्या करता है, अपना वार करता है। सो Vectors क्या हो जाएंगे? Vectors are organisms और animals that transmit microbes, that transmit microorganism from one person to another.
याद रखिए। एग्जाम्पल दे सकते हैं, एग्जाम्पल ऑफ एन वेक्टर। बेटा ये, ये दुनिया का सबसे डेंजरस वेक्टर है, दैट इज अ मॉस्क्यूटो। या एग्जाम्पल में हम लिख सकते हैं mosquito, then we can write house fly, then obviously cockroach. हम इसको कैसे भूल सकते हैं, कितना जाने कितने बीमारियों का डाटा है ये। सो या ये कुछ ऐसे एनिमल्स होते हैं, ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो क्या करते हैं बेटा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म को ट्रांसफर करते हैं from one place to another, from one person to another. Mosquito का अगर हम एग्जाम्पल ले तो बेटा डेंगू जो है, डेंगू मॉस्क्यूटो की वजह से फैलता है। लेकिन कभी आपने सोचा है कि क्या मॉस्क्यूटो को भी डेंगू होता होगा? नहीं बेटा, मॉस्क्यूटो को डेंगू नहीं होता, वो बिल्कुल मस्त रहता है। वो बस क्या करता है, हमको काट के चला जाता है, हमारे बॉडी में वायरस डाल के चला जाता है, जिसकी वजह से हमें डेंगू हो जाता है। So it is a vector, वो खुद बचा रहता है, बस हमको मार जाता है। मलेरिया, मलेरिया भी बेटा मॉस्क्यूटो के काटने के वजह से होता है। ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल है, चिकुनगुनिया, लेशमैनिया, जो क्या है बेटा, अलग-अलग हमारे मॉस्क्यूटो, अलग-अलग इंसेक्ट्स के काटने के वजह से होता है। सो या they are a very very important vectors. ये सहारा है उन microbes का जिसके चलते वो एक ह्यूमन से दूसरे ह्यूमन तक, एक ऑर्गेनिज्म से दूसरे ऑर्गेनिज्म तक फैल जाता है। एग्जाम्पल्स मैं ऑलरेडी दे चुकी हूँ। एग्जाम्पल्स में अगर हम बात करें तो mosquito, house fly, all this things are very very good example of vectors. But यहाँ पे थोड़ा सा हम इन डिटेल देखेंगे अबाउट द मलेरियल पैरासाइट, बहुत ज्यादा नहीं, बस थोड़ा सा कि किस तरीके से ये फैलते होंगे अबाउट द मलेरियल पैरासाइट। तो बेटा देखो, सबसे पहले मलेरिया किस वजह से होता है? मलेरिया होता है प्लाज्मोडियम के वजह से, ठीक है। और ये जो प्लाज्मोडियम है ये एक प्रोटोजोआ है, ठीक है। प्लाज्मोडियम क्या है बेटा? प्लाज्मोडियम एक प्रोटोजोआ है। अब ये प्लाज्मोडियम क्या करेगा बेटा, सबसे पहले ये, ये प्लाज्मोडियम भी पानी में रहता है, है ना। तो जब मॉस्क्यूटो पानी में ग्रो करेगा, जब मॉस्क्यूटो पानी में ग्रो करेगा तो मॉस्क्यूटो के भी बहुत सारे अलग-अलग टाइप होते हैं। एनोफिलिस मॉस्क्यूटो कहते हैं जिसके बॉडी में ये पैरासाइट प्रेजेंट होता है, तो it is known as Anopheles mosquito. और एनोफिलिस में भी बेटा जो फीमेल मॉस्क्यूटो होती है इनकी बॉडी में प्रेजेंट होता है ये प्रोटोजोआ प्लाज्मोडियम। तो एनोफिलिस मॉस्क्यूटो जब बेटा वो पानी में प्रेजेंट होंगे तब ये प्लाज्मोडियम चुपके से उस मॉस्क्यूटो के बॉडी के अंदर चला जाएगा, ठीक है। सो ये जो प्लाज्मोडियम है it will live inside the mosquito there.
ठीक है, वहीं पे वो रह जाएगा और ये तब तक रहेगा जब तक ये मॉस्किटो किसी दूसरे इंसान को ना काट ले। सो, जब, जब बेटा ये मॉस्किटो किसी दूसरे इंसान को काटेगा, ये प्लाज्मोडियम क्या करेगा? Plasmodium will enter the human blood. सबसे पहले ये हमारे ह्यूमन ब्लड में घुसेगा, हमारे ब्लड के जो सेल्स हैं उनको खराब करेंगे और उसके बाद वो हमारे लीवर में जाएँगे, लीवर के सेल्स को खराब करेंगे। और दोबारा जब, दोबारा जब कोई दूसरा मॉस्किटो हमें काटेंगे जिसके बॉडी में ये प्लाज्मोडियम है, ये प्लाज्मोडियम उस मॉस्किटो के मुँह पे भी चला जाएगा, उस मॉस्किटो के बॉडी में भी चला जाएगा। लेकिन बेटा यहाँ पे जो मॉस्किटो है, जो वेक्टर है, इसको कभी भी बीमारी नहीं होती है। बीमारी हमारे बॉडी में होती है, बीमारी ह्यूमन में होती है। तो इसीलिए क्या है, वेक्टर जो है वो चुप चुप के बस इसको ट्रांसमिट कर देता है। जितनी भी बीमारियाँ होनी है, जितनी भी जो होना है बेटा, वो सिर्फ हमारे ही बॉडी में होता है। सो, कुछ इस तरीके का मलेरियल साइकिल होता है। प्लाज्मोडियम सबसे पहले मॉस्किटो के बॉडी के अंदर जाते हैं, वहाँ रहते हैं जब तक वो मॉस्किटो किसी ह्यूमन को ना काट ले। ह्यूमन के बॉडी में बेटा ब्लड में एंटर करते ही प्लाज्मोडियम अपना काम शुरू कर देता है, इन्फेक्शन शुरू हो जाती है, मलेरिया हो जाता है। Obviously the symptoms everyone know, fever होता है, चिल एंड फीवर होता है। तो ये पूरी साइकिल चलती है और तब तक चलती रहती है जब तक हमारे बॉडी के डिफेंस सिस्टम, जब तक हम प्रॉपर मेडिकेशन ना ले ले। तो इस तरीके के बहुत सारी बीमारियाँ हैं बेटा which are transmitted by vectors. तो यहाँ पे मैंने एक चार्ट ऐड की है, it is also given in our NCERT. कुछ ऐसे कॉमन बीमारियाँ जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की वजह से होता है। तो बेटा पहला है ट्यूबरकुलोसिस, टीबी जिसको हम कहते हैं, बैक्टीरिया की वजह से होता है, जो माइकोबैक्टीरियम के नाम से बहुत फेमस है। अगेन बैक्टीरिया का नाम इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना याद रखिए, ट्यूबरकुलोसिस टीबी जिसको हम कहते हैं एक बैक्टीरिया के वजह से होता है। ट्रांसमिट कैसे होता है बेटा? हवा में। मान लो कोविड नाइनटीन जैसे होता है। कोविड नाइनटीन कैसे होता है बेटा? मान लो एक इंसान है जिसको कोविड है, अब इन्होंने बेटा स्नीच कर दी, वो खांस रहे थे और उसी वक्त ये जो इंसान है इनके पास आ गया, तो क्या होगा? हवा में जब उन्होंने खांसा, हवा में बेटा बहुत सारे कोविड नाइनटीन वाले वायरस रिलीज हो गए और इस इंसान के बॉडी में एंटर कर गए। तो इसी टाइप के बैक्टीरिया जो टीबी वाले पेशेंट्स होते हैं, वो जब बेटा स्नीज करते हैं, जब खांसते हैं, थू निकलता है उनके मुँह से, उस थू में बेटा लाखों लाखों बैक्टीरिया होते हैं और वो जब किसी दूसरे इंसान के बॉडी में जाएँगे उन्हें भी टीबी हो जाएगा। तो उनकी ट्रांसमिशन किससे होता है बेटा? हवा के वजह से होता है। मिजल्स जो होता है वो वायरस की वजह से होता है, लेकिन ट्रांसमिशन भी हवा के वजह से होता है। चिकन पॉक्स, पोलियो सारे वायरस की वजह से होती है और इनकी ट्रांसफॉर्मेशन भी बेटा हवा, कॉन्टैक्ट, छूने के वजह से, सेम कपड़े पहनने के वजह से हो सकता है। पोलियो पानी से भी हो सकता है।
और यहाँ पे अगर हम देखें बेटा, हम अपने को कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, what are the preventive measures. तो सबसे पहले ऐसे पेशेंट्स को क्या रखना चाहिए बेटा, कंप्लीट आइसोलेशन में रखना चाहिए। आइसोलेशन का मतलब है कि उनको थोड़ा सा प्रॉपर केयर और दूर करके रखना है। आइसोलेशन का मतलब ये नहीं कि बात ही हम नहीं करेंगे, हाँ उनको थोड़ा एक सेपरेट रूम दे दो जब तक वो प्रॉपर ठीक ना हो जाए, ताकि वायरस ट्रांसमिट ना हो पाए। सेम चीजें यूज करना हम बंद कर दे और प्रॉपर अगर Vaccination है तो प्रॉपर Vaccination करवा ले। ये कुछ हमारे प्रिवेंटिव मेजर्स प्लस हमारे क्योर मेजर्स होते हैं। नेक्स्ट अगर आप देखोगे बेटा, कॉलेरा, टाइफॉइड, ये दोनों बीमारियां बैक्टीरिया के वजह से होती है और सबसे इंपॉर्टेंट पानी के वजह से होता है, गंदे पानी के वजह से। अगर प्रॉपर पानी फिल्टर्ड नहीं है, उसमें बैक्टीरिया है, जर्म्स है, तो बेटा हो सकता है। So water and food contamination के वजह से होता है और ये हम बेटा अपने पर्सनल हेल्थ के साथ ही ठीक कर सकते हैं। खाने से पहले हाथ धोना, प्रॉपर गरम अच्छा खाना खाना, खाने को ढक के रखना, ये कुछ ऐसे मेजर्स है जिससे हम water and food borne diseases को कंट्रोल कर सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम देखें बेटा, हेपेटाइटिस बी एक वायरस की वजह से होता है। Hepatitis is a liver disease, ये एक लीवर की बीमारी है, पानी की वजह से होता है। ऐसे कंडीशन में बेटा हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो Vaccination हमको लेनी है, प्लस हम पानी को उबाल के खाएं। आजकल RO system and all this systems है, हम सब वो सब टेक्नोलॉजीज भी यूज कर सकते हैं। Otherwise boiled water is the safest option. Malaria मैंने अभी भी बोल, बोला था, एक प्रोटोजोआ के वजह से होता है। मॉस्क्यूटो यहाँ पे वेक्टर है, है ना, मॉस्क्यूटो यहाँ पे वेक्टर है। और हम क्या कर सकते हैं बेटा, एक बहुत फेमस ब्रांड है कॉल ओडोमॉस, वो क्या करते हैं, मॉस्क्यूटो रेपेलेंट है, उसे हम लगाते हैं तो मॉस्क्यूटो भाग जाता है। तो हम कुछ ऐसे चीजें स्प्रे यूज कर सकते हैं, हम ऐसे लोशंस यूज कर सकते हैं, अपने घरों में बेटा प्रॉपर मॉस्क्यूटो नेट वगैरह यूज कर सकते हैं ताकि मॉस्क्यूटो बाइट को हम प्रिवेंट करें, क्योंकि मच्छर काटेगी ही नहीं बेटा तो हमें कहाँ से बीमारी होगी, नहीं होगी। इसके अलावा हम अगर सराउंडिंग्स को बेटा साफ रखेंगे, अपने घर को साफ रखेंगे तो मॉस्क्यूटो की ब्रीडिंग नहीं होगी और इस टाइप की बीमारियां भी नहीं होगी। सो, या बीमारियां डेफिनेटली होती है, लेकिन उसके प्रिवेंटिव मेजर्स भी होते हैं, ठीक है बेटा। सो, हमें उन प्रिवेंटिव मेजर्स पे ज्यादा ध्यान देना। हमने अब तक जितने देखे वो सारे एनिमल्स या ह्यूमंस की बीमारी थी, लेकिन ये जो microbes है ना बेटा, ये इन microbes ने प्लांट्स को भी नहीं छोड़ा। They causes diseases in plants as well. Plants में भी बीमारियां करते हैं। जैसे कि कुछ बीमारियों का नाम हमारे ncert में दिया है। पहला जो है साइट्रस कैंकर। ये कैंकर जो है कैंसर का भाई है। कैंसर में क्या होता है बेटा, आपके देखोगे बॉडी के अंदर बलून सा बन जाता है, डाना सा बन जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है बेटा, यहाँ फ्रूट के ऊपर ऐसे काले काले धब्बे बन जाते हैं, सूखे सूखे काले काले धब्बे बन जाते हैं। नेक्स्ट टाइम घर में लेमन आएगा, नींबू आएगा तो देखना कभी कभार ना कुछ लेमन के ऊपर सूखे सूखे छोटे छोटे डब्बे होते हैं, those are actually canker, जो एक बैक्टीरिया के वजह से होता है और ये बैक्टीरिया हवा के वजह से फैलती है बेटा।
मेन इसकी हवा के वजह से ही ट्रांसमिशन होती है। सिमिलरली रस्ट ऑफ व्हीट, ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें एक फंगस होता है, वो पूरे पत्ते को खा जाता है। पूरा जो पत्ता है ना पाउडर पाउडर रस्ट टाइप का हो जाए, पाउडर पाउडर टाइप हो जाता है और पूरा पत्ता खत्म हो जाता है। और इनफैक्ट पत्ता नहीं, पूरी की व्हीट प्लांट ही खत्म हो जाती है, वीक हो जाती है, टूट जाती है, बेकार हो जाती है। सो रस्ट ऑफ व्हीट जो है वो एक फंगस के वजह से होता है। ट्रांसमिशन की बात करें तो इनकी ट्रांसमिशन भी एयर और सीड्स के वजह से होता है। एंड अगर लास्ट बात करें हम येलो एंड मोजाइक ऑफ भिंडी, सो यहाँ पे कहते हैं मोजाइक का मतलब मल्टीपल कलर। ये एक ऐसी बीमारी है जिसमें पत्ते में green, yellow, light blue, light green, light yellow वाली अलग-अलग टाइप के वेरिएशन हमको दिखेंगे, दैट इज मोजाइक। और ये एक वायरस के वजह से होता है जो इंसेक्ट से ट्रांसमिट होता है। सो कम्युनिकेबल डिजीज सिर्फ ह्यूमंस में नहीं होते हैं, कम्युनिकेबल डिजीज प्लांट्स में भी होते हैं, जिसके तीन एग्जाम्पल हमारे बुक में दिए गए हैं। ये तो बेटा बस महज एक एग्जाम्पल है, इसके बाद भी हमारे बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल होते हैं। अब एक बहुत कॉमन टॉपिक के ऊपर हम डिस्कशन करने जा रहे हैं, दैट इज फूड पॉइजनिंग। अक्सर हम बात करते हैं कि, अ, इसको फूड पॉइजनिंग हो गया, ये हॉस्पिटलाइज हो गया, उसको फूड पॉइजनिंग हो गया। What is food poisoning? What is food poisoning? तो बेटा जो microbes होते हैं ना, microbes प्रोड्यूस सम टॉक्सिन्स। ये क्या करते हैं? दे प्रोड्यूस सम टॉक्सिन्स, ठीक है। और ये जो टॉक्सिन्स है, इट कॉजेस इलनेस। ये क्या करती है? बीमारियां करती है। ये हमारे बॉडी के नॉर्मल फंक्शनिंग को रोक देती है और इसी को हम कहते हैं फूड पॉइजनिंग। क्या होता है, जब भी हम किसी खाने को बेटा दो तीन दिन तक रख देते हैं, मान लीजिए मेरे पास एक चावल है और मैंने उसको तीन चार दिन तक रख दिया और तीन चार दिन में के बाद मैं उसको खाने लगी, तो क्या होगा बेटा, वो स्पॉइल हो जाएगा। स्पेशली क्या होता है, फूड पॉइजनिंग कब होता है? Specially due to eating of spoiled food. जब भी मैंने चावल को बेटा तीन चार दिन तक रख दिया तो ऑब्वियसली बात है उस चावल में माइक्रोब्स ग्रो कर गए होंगे। अब उस माइक्रोब्स ने टॉक्सिन्स भी रिलीज कर दी होगी और मैं उसको खा गई तो वो जो टॉक्सिन्स है मेरे बॉडी में जाएँगे, ये मेरे डाइजेस्टिव सिस्टम को खराब करेंगे, डाइजेशन नहीं होने देंगे, या हो सकता है कुछ ऐसे भी केमिकल्स हो जो मेरे हार्ट बीट को फास्ट कर दे। तो ऐसे कंडीशन में क्या होगा बेटा, वॉमिटिंग होगी, बॉडी उस चीज को एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, बॉडी क्या करेगी, वॉमिटिंग करेगी, चेस्ट पेन हो सकता है सीवियर केसेस में, सर दर्द हो सकता है। इसी को हम कहते हैं फूड पॉइजनिंग। कभी कभार तो बेटा इतनी ज्यादा स्ट्रॉन्ग टॉक्सिन्स होते हैं कि लोग मर भी जाते हैं।
लोग मर भी जाते हैं। तो फूड पॉइजनिंग को हमें बिल्कुल इग्नोर नहीं करना चाहिए। छोटे मोटे बैक्टीरिया तो बच जाएंगे, डेंजरस बैक्टीरिया हुआ तो हम खत्म हो जाएंगे। सो या फूड पॉइजनिंग क्यों होता है? Due to the toxic chemicals release by this micro organism. तो हमें इसीलिए स्पॉइल्ड फूड, बहुत दिनों का खाना नहीं खाना चाहिए। और अगर हमें खाने ही है, अगर हम खाने का सोचते ही है, तो हमें उनको प्रिजर्व करना चाहिए, हमें उनको अच्छे से रखना चाहिए ताकि उनमें microbes का ग्रोथ ना हो। और बेटा अच्छे से रखने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए हमारे पास बहुत सारे तरीके हैं, और ये सारे के सारे जो तरीके हैं they are grouped under food preservation. तरीकों की अगर हम बात करें, सबसे पहला वेज क्या है? केमिकल वेज है बेटा। केमिकली हम फूड को प्रिजर्व कर सकते हैं, माइक्रोबियल ग्रोथ को प्रिवेंट कर सकते हैं। तो प्रिजर्वेशन क्या होगा बेटा? प्रिजर्वेशन का दूसरा नाम होगा कंट्रोल ऑफ माइक्रोबियल ग्रोथ। ये क्या होगा? कंट्रोल ऑफ माइक्रोबियल ग्रोथ। हम इनके ग्रोथ को कंट्रोल करेंगे, है ना। और किस तरीके से करेंगे बेटा? केमिकल मेथड से कर सकते हैं। जैसे कि आप देखोगे अचार वगैरह में सॉल्ट डाल दिया जाता है, चीनी सिरप, सिरप में डुबो के फ्रूट्स रखा जाता है। तो ये सब क्या है बेटा? शुगर हो गया, चीनी हो गया, ये सब प्रिजर्वेटिव की तरह काम आते हैं। ऑयल हो गया, हम अपने अचारों में बेटा ऑयल भी डालते हैं, तो ऑयल भी बेटा एक प्रिजर्वेटिव की तरह काम आते हैं। ये microbes के ग्रोथ नहीं होने देते। ऑयल क्या करेगा? एक बैरियर बना देगा, ये microbes को कभी भी खाने तक पहुंचाने देगा ही नहीं। सॉल्ट क्या करेगी बेटा? सॉल्ट जो है पानी निचोड़ लेती है। तो जब भी हम किसी खाने में सॉल्ट डाल देंगे बहुत ज्यादा, जैसे अचार में हम करते हैं, और कोई microbes वहां आ गया तो उस microbes के बॉडी के अंदर जितनी पानी है ना, सॉल्ट उसको खींच के निकाल लेगी, डिहाइड्रेशन हो जाएगा, तो वो माइक्रोब मर जाएगा। तो इसीलिए ये सॉल्ट हो गया, ऑयल हो गया, शुगर हो गया, ये सारे प्रिजर्वेटिव की तरह काम आते हैं। सॉल्ट, एडिबल ऑयल बहुत कॉमनली यूज किया जाता है, हमारे घरों में यूज किया जाता है एज अ प्रिजर्वेटिव। सॉल्ट क्या करता है बेटा? सॉल्ट हो गया, एसिड हो गया, हम अपने अचारों में यूज करते हैं। सोडियम बेंजोएट, सोडियम बाइसल्फाइड हम यूज करते हैं अपने जैम्स में, स्क्वॉशेस में। स्क्वॉशेस जैम्स थोड़े से हमारे कंपनीज में बनते हैं तो इस टाइप के केमिकल्स डलता है। घरों में हम वही कॉमन सॉल्ट यूज करते हैं। और सिर्फ सॉल्ट ही नहीं बेटा, हम शुगर भी यूज कर सकते हैं। We can even use sugar syrup as well. तो यहाँ आप देख सकते हो कॉमन सॉल्ट यूज किया जाता है as a preservative of meat and fish, है ना। शुगर हम यूज करते हैं अपने जैम, जेली, स्क्वॉशेस, इनफैक्ट थोड़ा बहुत हम सॉस भी बनाते हैं उसमें भी हम यूज करते हैं। शुगर क्या करता है बेटा? मॉइस्चर के कंटेंट को इनहिबिट करता है, मॉइस्चर के कंटेंट को कम कर देता है और वो बैक्टीरिया मर जाता है। ऑयल हो गया, विनेगर हो गया, ये क्या करेंगे बेटा?
ये एक बैरियर बना देगा, एक ऐसा लेयर बना देगा कि कभी भी बैक्टीरिया खाने तक पहुँच ही नहीं पाएगा। नेक्स्ट बात करें, इसके अलावा बेटा हम हीट एंड कोल्ड ट्रीटमेंट भी कर सकते हैं। हीट ट्रीटमेंट का मतलब है कि हम खाने को बहुत गर्म करें, पानी को उबाले, बहुत ज्यादा हीट में भी बैक्टीरिया मर जाते हैं, है ना। और कोल्ड ट्रीटमेंट दैट मीन्स हम फ्रिज में खाना रख सकते हैं ताकि वो प्रिजर्व रहे, बिकॉज कोल्ड टेम्परेचर में भी सारे microbes ग्रो नहीं कर पाते हैं, ठीक है। सो इट्स वेरी ऑब्वियस, आप देख सकते हो हम क्या कर सकते हैं बेटा, boiling kills the micro organism. हम पानी को प्रॉपर उबाल सकते हैं ताकि माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो हो उनकी डेथ हो जाए, या बेटा हम फ्रीजिंग कर सकते हैं, फ्रिज में प्रॉपर खाने को प्रिजर्व कर सकते हैं ताकि लो टेम्परेचर में वो ग्रो नहीं कर पाए। अब बेटा जब हम हीटिंग के बारे में बात करते हैं, यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट आता है which was again propounded by Louis Pasteur, जिन्होंने फर्मेंटेशन के बारे में बताया था। उन्होंने बेटा फर्मेंटेशन के साथ साथ पेस्चराइजेशन के बारे में भी बताया था। अब इस पेस्चराइजेशन में होता क्या है, दूध के कॉन्टेक्स्ट में बहुत ज्यादा यूज होते हैं, मे बी आप लोग भी अवेयर होंगे, पेस्चराइज मिल्क आजकल के मार्केट में बहुत फेमस है। और ये जो पेस्चराइज मिल्क होता है ये बेटा बहुत टाइम तक ठीक रहता है, अच्छा रहता है। यूजुअली दूध क्या होता है, एक दिन आप बाहर रख दो फट जाएगा। पेस्चराइज मिल्क जो होता है वो नहीं फटता। क्यों? क्योंकि एक ऐसा प्रोसेस है, ऐसा प्रोसेस है जिसमें क्या होता है, सबसे पहले दूध को बेटा गर्म किया जाता है 700 डिग्री सेल्सियस फॉर 15 टू 30 सेकेंड। आप सोचो इतना ज्यादा कितना टेम्परेचर होगा। सो, बहुत ज्यादा हाई टेम्परेचर में बेटा 15 टू 30 सेकेंड्स तक गर्म किया जाता है और उसके बाद फटाफट से उसको ठंडा करके स्टोर कर दिया जाता है। तो this process is known as pasteurization. किसने डेवलप किया था? अगेन लुइस पेस्ट्योर, उन्हीं के नाम से ये बना पेस्चराइजेशन। दूध के कंटेक्स्ट में बहुत ज्यादा यूज होते हैं आजकल, इनफैक्ट बहुत ही कॉमन है। इससे क्या होगा बेटा, माइक्रोबियल ग्रोथ प्रिवेंट हो जाएगा। इतने ज्यादा हाई टेम्परेचर में माइक्रोब जिंदा रह ही नहीं पाएँगे, वो खत्म हो जाएँगे। और इसके अलावा पेस्चराइजेशन के अलावा भी क्या होता है, हम बेटा फ्रूट्स को स्टोर कर सकते हैं in the form of dry fruits. हम खाते हैं ना बादाम वगैरह, ड्राई फ्रूट्स के अंदर आता है। क्यों? क्योंकि हम उनको सुखा देते हैं, हम उनको ट्रीज से निकालकर धूप में सुखाकर एकदम कंप्लीटली सुखाकर उसे बेचते हैं। सो, हम क्या कर सकते हैं, फ्रूट्स वगैरह को बेटा ड्राई फ्रूट्स के फॉर्म पे भी बेच सकते हैं। वेजिटेबल वगैरह को हम अपने घरों में एयर टाइट पैकेटिंग में रखकर फ्रिज में डालकर बहुत दिनों तक प्रिजर्व कर सकते हैं। So there are different ways of preservation. Preservation के बहुत सारे अलग-अलग तरीके होते हैं। तो सबसे पहले हमें समझना क्या है, व्हाट इज नाइट्रोजन फिक्सेशन। तो देखिए बेटा, nitrogen fixation is the process of fixing atmospheric nitrogen. क्या है ये? It is the process of fixing atmospheric nitrogen. और इन अदर वर्ड हम ये कह सकते हैं कि एक इनऑर्गेनिक फॉर्म को हम बेटा ऑर्गेनिक फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। और ये कौन करता है? ये बेटा कुछ हमारे बैक्टीरियाज करते हैं, कुछ हमारे स्पेशल बैक्टीरियाज करते हैं जिनको हम नाइट्रीफाइंग बैक्टीरियाज कहते हैं। या बेटा कभी कभार ये नेचर में ड्यू टू लाइटनिंग होता है, ठीक है, ड्यू टू लाइटनिंग होता है। सो Nitrogen Fixation क्या है? It is the process of fixing the atmospheric nitrogen by the action of some bacteria और sometimes during a natural phenomenon known as lightning. इसके अलावा बेटा बैक्टीरिया जो है दो टाइप के होते हैं। बैक्टीरिया या तो सॉइल में प्रेजेंट होंगे जो एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को फिक्स करेंगे, या बेटा कुछ बैक्टीरियाज होते हैं जो रूट्स में प्रेजेंट होते हैं, कुछ हमारे रूट्स में प्रेजेंट होते हैं of a leguminous plant. Root of leguminous plant में एक स्पेशल बैक्टीरिया प्रेजेंट होता है जो एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को फिक्स करता है। लेग्यूमिनस प्लांट क्या होता है बेटा? लेग्यूम्स। लेग्यूम्स मतलब हमारे दाल, अरहर दाल, मूंग दाल, जो भी दाल हम खाते हैं, बीन्स जो भी हम खाते हैं, राजमा वगैरह, सारे के सारे इनको हम लेग्यूम्स कहते हैं। सो, इनके रूट में एक बैक्टीरिया पाई जाती है which is known as rhizobium. This bacteria is known as rhizobium. और इस बैक्टीरिया से बेटा क्या होता है, इस बैक्टीरिया से एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को फिक्स किया जाता है। तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे छोटे-छोटे ऐसे पॉकेट्स बने होते हैं, छोटे-छोटे ऐसे सेल्स बने होते हैं, ग्रुप ऑफ सेल्स बने होते हैं एग्जैक्टली, जिनको हम कहते हैं नोड्यूल, जिनको हम कहते हैं रूट नोड्यूल। ये जो नोड्यूल है बेटा, ये, ये बैक्टीरिया खुद बनाते हैं। ये बैक्टीरिया क्या करते हैं, रूट को इन्फेक्ट कर देते हैं और उनमें छोटे-छोटे ऐसे नोड्यूल टाइप के स्ट्रक्चर्स बनाते हैं। This is known as root nodules. और ये जो रूट नोड्यूल्स है ये उनका घर है, यहाँ ये बैक्टीरिया रहते हैं और यहाँ ये क्या करते हैं, एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को खींच कर फिक्स करके प्लांट को देते हैं, जो कि प्लांट के लिए बहुत अच्छा है, प्लांट के लिए बहुत अच्छा है। ऐसे प्लांट को बेटा बहुत ज्यादा केमिकल्स की जरूरत नहीं पड़ती है, वो खुद ब खुद अपनी ग्रोथ कर सकते हैं। सो लेग्यूमिनस प्लांट और राइजोबियम की जो ये एसोसिएशन है ये बहुत अच्छी एसोसिएशन है इन द नेचर। अब हम थोड़ा सा देखेंगे अबाउट द नाइट्रोजन साइकिल, कि हमारे एटमॉस्फेयर में, हमारी पृथ्वी में बेटा नाइट्रोजन की साइक्लिंग कैसे होती है। तो सबसे पहले आप मुझे बताओ कि हमारे अर्थ में बेटा नाइट्रोजन की क्वांटिटी कितनी है, एटमॉस्फेयर में कितनी क्वांटिटी ऑफ नाइट्रोजन प्रेजेंट है। So we all know that there is 78% of nitrogen in our atmosphere, है ना। सो एटमॉस्फेयर में बेटा जो नाइट्रोजन होता है उसको सबसे पहले फिक्स किया जाता है। एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को सबसे पहले फिक्स किया जाता है, उसको पृथ्वी की, सॉरी, उसको सॉइल की तरफ लाया जाता है। दो तरीके से लाया जाता है। एक तरीका हो गया ड्यूरिंग लाइटनिंग, जब लाइटनिंग होती है ना, बरसात होती है, लाइटनिंग होती है, तब बेटा लाया जाता है। एक्चुअली होता क्या है, लाइटनिंग के टाइम पे हमारे जो एटमॉस्फेयर में नाइट्रोजन है वो ऑक्सीजन के साथ मिल जाते हैं, नाइट्रोजन ऑक्साइड बनता है और वो बारिश के पानी के साथ नीचे आ जाते हैं। ठीक है, लाइटनिंग के टाइम पे ऐसा होता है, बारिश के पानी के साथ नीचे आ गया, सॉइल में आ गया, that means वो कहीं ना कहीं सॉइल के नाइट्रोजन के साथ पार्ट बन गया। तो इस तरीके से होता है, ये बिल्कुल एक नेचुरल प्रोसेस है, ड्यूरिंग लाइटनिंग होता है। ठीक है, और बेटा क्या होता है, फिक्स होता है by some bacteria as well. Bacteria के हेल्प से भी फिक्स किया जाता है। बैक्टीरिया क्या करते हैं बेटा, वो एटमॉस्फेयर से नाइट्रोजन को लेते हैं, प्रोसेसिंग करते हैं और उसको ऑर्गेनिक फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। अगेन लाइक नाइट्राइट, नाइट्रेट, इस टाइप के ऑर्गेनिक फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं और वो जो ऑर्गेनिक फॉर्म है वो सॉइल के नाइट्रोजन का पार्ट बन जाता है। इसी को हम कहते हैं Nitrogen Fixation. किस तरीके से होता है, लाइटनिंग के टाइम पे होगा प्लस बेटा कुछ बैक्टीरिया के टाइम पे होगा। किसी भी तरीके से हो, लाइटनिंग के टाइम से हो या बेटा बैक्टीरिया के फॉर्म में हो, अल्टीमेटली ये क्या होगा, ये सॉइल में आएँगे और सॉइल में बेटा यहाँ क्या बनेगा, यहाँ बनेगा हमारे नाइट्रोजन कंपाउंड्स, जो कि मैंने आपको कहा था नाइट्रेट, नाइट्राइट, इन सब चीजों की फॉर्मेशन होगी, नाइट्रोजन कंपाउंड्स बनेंगे। ठीक है, तो यहाँ तक का जो सफर है इसको हम कहते हैं Nitrogen Fixation. ठीक है बेटा, अब देखो होगा क्या, यहाँ जो ये नाइट्रोजन कंपाउंड बना जिसको मैंने कहा था अभी नाइट्रेट, उसको प्लांट्स भी यूज करेंगे। प्लांट्स क्या करेंगे, सॉइल से मिनरल्स लेते हैं, हम सबको पता है। तो यहाँ पे जो नाइट्रोजन कंपाउंड थे बेटा उसको प्लांट्स भी यूज करेंगे और ये जो प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स को कौन खाएँगे, एनिमल्स। तो प्लांट्स के थ्रू ये कहाँ जाएँगे बेटा, एनिमल्स के बॉडी में जाएँगे। हम प्लांट्स लेते हैं राइट, तो प्लांट्स से कहाँ जाएगा, प्लांट से ये एनिमल तक जाएगा।
और उसके बाद एनिमल में नाइट्रोजन का क्या काम है बेटा? एनिमल में nitrogen is a source of protein, ठीक है, एनिमल में नाइट्रोजन प्रोटीन के सोर्स है। अब जब एनिमल वेस्ट प्रोडक्ट निकालेगा, जाहिर सी बात है कोई खाएगा तो वेस्ट भी बनेगा, तो एनिमल्स बेटा वेस्ट प्रोडक्ट निकालेगा, एक्सक्रीटा जिसको हम कहते हैं, उसमें भी नाइट्रोजन होगी। हमारी जो यूरिनेशन होती है, यूरिन जो होता है, उसमें भी नाइट्रोजन होता है। तो बेटा जो एक्सक्रीटा होता है वो अगेन कहीं ना कहीं वापस सॉइल में आएगा, है ना, और सॉइल में क्या होगा, दोबारा से उसकी प्रोसेसिंग होगी, दोबारा से उसकी हो सकती है डिकम्पोजिशन होगी, या हम मर जाते हैं बेटा तब भी, तब भी हम मर जाएंगे तो हम मिट्टी में मिल जाएंगे, तब भी जो नाइट्रोजन था, जो नाइट्रोजन था बेटा वो सॉइल में मिक्स हो जाएगा। That means यहाँ के थ्रू भी सॉइल में मिक्स हो जाएगी। एनिमल्स हो, प्लांट्स हो, सबको एक दिन खत्म होना है, सबकी डेथ हो जाएगी, तो भी हम क्या होगा, तो भी हम बेटा घूम फिर के हमारे बॉडी में जो नाइट्रोजन है वो यहाँ सॉइल में आ जाएगा। और इसके अलावा क्या होता है, कुछ हमारे ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी होते हैं जो सॉइल से नाइट्रोजन को वापस एटमॉस्फेयर में भेजते हैं। वो क्या करते हैं, सॉइल में जो नाइट्रोजन है उसको वापस एटमॉस्फेयर में भेज देते हैं, और उन बैक्टीरियाज को हम कहते हैं डी नाइट्रीफाइंग बैक्टीरिया। तो देखो दो प्रोसेस हो रहा है, एक प्रोसेस में क्या हो रहा है, एटमॉस्फेयर के नाइट्रोजन को सॉइल की तरफ लाई जा रही है, this process is known as nitrification, ठीक है, इस प्रोसेस को हम कहते हैं नाइट्रिफिकेशन। हो क्या रहा है बेटा, यहाँ एटमॉस्फेयर से सॉइल को, सॉइल की तरफ नाइट्रोजन को लाया जा रहा है। दूसरा जो प्रोसेस है यहाँ it is known as denitrification. यहाँ क्या हो रहा है बेटा, यहाँ सॉइल से एटमॉस्फेयर की तरफ नाइट्रोजन को ले जाया जा रहा है, और ये एक पूरा साइकिल बनता है। जितना एटमॉस्फेयर सॉइल से ऊपर जाता है उतना ही नाइट्रोजन बेटा एटमॉस्फेयर से दोबारा सॉइल में आता है। कहने का मतलब ये है कि ये पूरा कंप्लीट साइकिल बनता है, जिसके वजह से हमेशा हमारे एटमॉस्फेयर में 78% नाइट्रोजन बना रहता है। जितना लॉस होता है उतना इसी साइकिल के हेल्प के थ्रू बेटा गेन भी हो जाता है। सो, आज के लिए इतना ही, थैंक यू।